हेलो दोस्तों, आज हम लोग एक ऐसी कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं जो कि भारत का भविष्य भी हो सकती है, और वो कंपनी है IdeaForge. और जैसे कि आप जानते हो कि ये एक फ्यूचर बिजनेस में है, और वो फ्यूचर बिजनेस कौन सा है? वो फ्यूचर बिजनेस है ड्रोन्स का बिजनेस। इसके ड्रोन्स आपको मिलिट्री में, सर्वेलेंस, मैपिंग वगैरह कई जगह पर देखने को मिलते हैं। तो आपने देखा होगा कि हमारे पीएम मोदी जी भी हमेशा ड्रोन्स के बारे में बात करते रहते हैं। तो आपको पता होगा कि आने वाला जो वारफेयर है, जो भी डिफेंस में लड़ाइयाँ होने वाली हैं, वो आपकी मिलिट्री के बीच में, आर्मी के बीच में, लाइक सैनिकों के बीच में ना होकर वो ड्रोन्स के बीच में होने वाली हैं। और ये कंपनी हमारी उस, उसी फील्ड में एक भारत की अग्रणी कंपनी है। तो आज हम लोग इसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि क्या हम यहाँ से इसमें टेन एक्स ग्रोथ या हंड्रेड एक्स ग्रोथ देख सकते हैं। आखिर कौन लोग हैं जिन्होंने इस कंपनी को स्टार्ट किया है? क्या हम देख सकते हैं कि ये कंपनी एक दिन, जैसे आज हम लोग टीसीएस या इन्फोसिस या एचसीएल टेक की बात करते हैं IT services में, क्या ड्रोन सिस्टम्स में ये इंडिया की एक नंबर वन कंपनी बन सकती है कि नहीं? आज हम उसी के बारे में यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। जैसे कि आप समझ रहे हो कि जितने भी वीडियो हम लोग यहाँ पे ला रहे हैं वो सारे वीडियोस जो है एजुकेशनल पर्पस से हैं। इन वीडियो में कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है कि आप शेयर्स को ख़रीदें, केवल आपके ज्ञान के लिए यहाँ पर हम लोग डिस्कशन यहाँ पर कर रहे हैं। तो जैसे कि हम लोगों ने पिछले जो वीडियो में एंजल वन कंपनी के बारे में बात किया था, आज हम लोग उसी फ्रेमवर्क में IdeaForge कंपनी को लेकर आ रहे हैं। तो IdeaForge एक बहुत ही छोटी कंपनी है। अगर हम लोग यहाँ पर जाएं, इसका स्नैपशॉट देखें, तो जब हम लोग ऊपर पहुँचते हैं तो देखते हैं कि इसका जो मार्केट कैप है वो बहुत ही कम है। मार्केट कैप इसका जो है वो लगभग 3,500 करोड़ का है, यानी कि बहुत ही छोटी कंपनी है। ठीक है, ये काफ़ी छोटी कंपनी। अब सोचिए अगर यहाँ से 35,000 करोड़ की भी कंपनी हो जाती है तो टेन एक्स हो जाएगी, यानी आप जितना भी पैसा लगाते हैं आपको उस पर रिटर्न मिलेगा टेन टाइम्स का। और कहीं ये गलती से साढ़े तीन लाख करोड़ की कंपनी बन जाती है तो फिर आपको ये हंड्रेड एक्स भी दे सकती है, यानी कि आपका पैसा सौ गुना हो सकता है। लेकिन ये सब डिपेंड करता है कि फ्यूचर में कंपनी कैसे परफॉर्म करने वाली है, क्योंकि अभी का अगर सिनेरियो हम लोग इस कंपनी का देखें तो इस समय तो चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं। ठीक नहीं चल रही हैं मतलब कि जहाँ पे इसका आईपीओ पे लिस्टिंग हुई थी वहाँ से देखें तो आज ये काफ़ी, अगर मैं अपनी एक्सेल शीट में देखूं तो ये 30.41% डाउन चल रही है आज ये कंपनी।
और यहाँ से अगर मान लीजिए ये केवल रिकवरी भी कर लेती है और उस प्राइस तक पहुंच जाती है तो ये हमें यहाँ पे 60% तो ऐसे ही रिटर्न बना सकती है। क्या ये इतना आसान होने वाला है शॉर्ट टर्म में इस कंपनी को अपने प्राइस पे क्या पहुंच सकती है? तो इसके बारे में ही आज हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें कि ये कंपनी करती क्या है तो हम चलते हैं इसकी वेबसाइट पे। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि आपको कुछ ड्रोन्स नज़र आ रहे होंगे और क्या देखते हैं हम लोग कि global leader in UAV technology. अब ये यूएवी टेक्नोलॉजी क्या होती है, कुछ नया सा शब्द यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है। तो यूएवी का जो फुल फॉर्म होता है that is unmanned aerial vehicles, यानी ड्रोन्स, ड्रोन्स ही आप समझ ले थोड़े बड़े ड्रोन्स होते हैं, इन्हें हम लोग बोलते हैं अनमैंड एरियल व्हीकल्स। सो ये पाइनियर हैं इस फील्ड में, आप ये पढ़ सकते हैं, we are the pioneer and the pre eminent market leader. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है यहाँ पे, they are market leader in Indian unmanned aircraft systems and our UAVs are equipped with industry leading specifications and capabilities. तो बहुत ही यहाँ पर है। तो इनके आप अलग-अलग अगर प्रोडक्ट्स देखेंगे तो स्विच यूएवी है, आप जाके अच्छे से देख सकते हैं, Netra V four pro UAV है, निंजा यूएवी है, फिर क्वाड्रपल, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चार आपको दिख रहे होंगे फैंस यहाँ पर, तो Q four I U A V है, राइनो यूएवी है, और ये देखिए आप क्यू सिक्स यूएवी है। तो कई सारे आपको प्रोडक्ट्स यहाँ पर दिख रहे हैं। तो ये तो परफॉर्मेंस में काफ़ी अच्छा है। फिर रिलायबिलिटी भी देखिए कंपनी किस तरीके से बता रहे हैं, ऑटोनॉमी यहाँ पे क्या कर रहे हैं, और फिर <clears throat> तो कई सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो और क्या क्या काम है देखिए, mapping, land, land survey, mining area planning and mapping, oil and gas में भी यूज़ होता है, वॉल्यूमेट्रिक एस्टिमेशन में भी यूज़ किया जाता है। देखिए सिक्योरिटी एंड सर्वेलेंस, इसका यूज़ कहाँ है, anti terror, border security, crime control, coastal security and surveillance. तो इससे आप समझ सकते हो कि इस कंपनी के जो यूसेज हैं वो मिलिट्री में भी यूसेज हैं। और क्या-क्या देखिए यहाँ पे सोल्यूशंस ये प्रोवाइड करते हैं, blue fire touch, flight cloud, blue fire live. तो कई सारी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं। और फिर कुछ चीज़ें हम लोग इनकी जो है जो रिपोर्ट है उसको भी देखकर यहाँ पे समझ सकते हैं कि ये indigenously develop VTOL and fixed wing VTOL hybrid UAVs, तो ये फर्स्ट है ऐसा करने वाली, और ये हाई एल्टीट्यूड में इसके ड्रोन्स काम कर सकते हैं। लार्जेस्ट ड्रोन टेक्नोलॉजी और मैन्युफैक्चरिंग प्लेयर है इंडिया में, globally dual use drones category में नंबर फाइव की कंपनी है। क्योंकि अभी एक market इवॉल्व हो रहा है तो इसीलिए आप देख रहे हैं कि इतनी छोटी कंपनी होने के बाद भी ये पाँचवें नंबर की पोजीशन इसकी वर्ल्ड में। आपने सुना होगा रिसेंटली कि अदानी भी इस फील्ड में आ रहा है, तो इससे आप समझ सकते हो कि ये बिजनेस कितना बड़ा हो सकता है। तो अगर ऑपरेशनल मैट्रिक्स देखी जाए तो इन्होंने आज तक कितनी जो है फ्लाइट्स कंप्लीट की हैं अपने कस्टमर्स के लिए, तो that is four lakh fifty five thousand. और हर एक पाँच मिनट में जो भी ड्रोन उड़ता है वो IdeaForge का होता है। और एक लाख से ज़्यादा फ्लाइट तो इसी साल केवल ये IdeaForge लॉन्च कर चुकी है। और पेटेंट्स वगैरह भी इस कंपनी ने लगातार कोशिश कर रहे हैं, इसका मतलब अपनी टेक्नोलॉजी को ये इन्हेंस कर रहे हैं। और इस समय आप देखेंगे कि 72 पेटेंट्स ग्रांट इनके प्रोग्रेस में है। तो बहुत सारे इनको अवार्ड्स भी मिले हैं। आप ये सारा स्नैपशॉट देख सकते हैं, जैसे कि आपको पता है कि कहाँ से हम लोग ये सब देखते हैं, आप बीएसई की साइट से भी देख सकते हो, दूसरा आप स्क्रीनर को भी यूज़ कर सकते हैं। तो कई सारे सर्टिफिकेशन है, पीएलआई बेनिफिट मिला हुआ है गवर्नमेंट से, छः नए पेटेंट तो इनको इसी साल मिले हैं। तो यहाँ से देखकर ऐसा लगता है कि कंपनी जो है काफ़ी अच्छी तरीके से अपने को मजबूत कर रही है टेक्नोलॉजी में, क्योंकि एक टेक्नोलॉजिकल कंपनी है जो कि डिफेंस के क्षेत्र में है। तो यहाँ से हमें ये भी आपने सुना होगा कि हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने बोला था कि इंडिया कुछ सालों के अंदर पचास हज़ार करोड़ के एक्सपोर्ट के बारे में सोच रही है। तो वैसे में इन कंपनियों का नंबर बहुत आगे आता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि उनकी टेक्नोलॉजी कितनी अच्छी है। अभी हम लोग इनके नंबर्स को भी स्टडी करेंगे, लेकिन जो पीछे के नंबर्स हैं वो केवल हमें आज तक क्या हुआ है उसके बारे में बताते हैं, लेकिन फ्यूचर में क्या हो सकता है वो तो हमें अपने ऑक्यूमेंट से ही सोचना पड़ेगा। तो I hope कि आप काफ़ी चीज़ें यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि क्या-क्या इन्होंने किया है। और एक नई चीज़ जो एक इनोवेशन इनका हो रहा है that is drone as a service. तो अभी तक आपने सैस सुना होगा, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस, यहाँ पे नया वर्ड देखने को मिल रहा है that is drone as a service, increase availability and provides flexibility of consumption. Customer के आउटकम्स, कई सारी चीज़ें आप देखिए, थर्ड पार्टी पेलोड सपोर्ट भी करते हैं, कंट्रोल सॉफ्टवेयर इन्होंने बनाया है, हार्डवेयर के प्लेटफॉर्म भी ये बना रहे हैं। तो काफ़ी कुछ आपको अवार्ड्स एंड रिकग्निशंस वगैरह यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो देखिए, improved our global ranking in the dual use category from seven to fifth आ चुके हैं। Type certification, received great place to work certification वगैरह भी इनको मिला है। और देखिए अब अभी जैसे मैं आपको बता रहा था कि successful pilot with anchor customer and beta testing of drone as a service delivers large defence contracts well ahead of this schedule. और ये जो कंपनी है इसने अपने ऑफिसेज यूएस में भी खोल लिए हैं, क्योंकि आपको पता है मिलिट्री के मामले में यूएस कितना बड़ा है, तो इसने पहले ही इस बात को भांप लिया है और वहाँ पर भी इसने अपने ऑफिसेज खोल लिए हैं और वहाँ पे भी ये जो है काम करना स्टार्ट करने जा रही है। तो बहुत कुछ हो रहा है इस कंपनी में, तो आप ये सारी बातें जो है इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में देख सकते हैं और इस कंपनी के बारे में जान सकते हैं। तो एक फ्यूचर की एक उम्दा कंपनी है जहाँ से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं होगा कि आप ये सोचें कि एक स्ट्रेट लाइन में कंपनी बढ़ने वाली है, तो ये बहुत सारी जो है यहाँ पे प्रॉब्लम्स भी आने वाली हैं। तो इसलिए आपका जो कन्विंस आप होने चाहिए कि आगे क्या हो सकता है, ठीक है। तो क्योंकि ये बिजनेस बढ़ रहा है तो इसमें जो आगे की कंपनियां हैं, जो मार्केट लीडिंग कंपनीज हैं, उनके आगे बढ़ने की बहुत संभावना है। तो जैसे मैं बोल रहा था कि इन्होंने ज्योग्राफिकल एक्सपेंशन शुरू किया है, तो ये आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, geographical expansion participated in the US procurement program, local and federal agency for anchor use cases. Dash as a business model पे काम कर रहे हैं। तो काफ़ी चीज़ें आप देख सकते हैं, आप पढ़ेंगे तो इसके बारे में आप जानेंगे। Growing importance of drones in warfare, तो आपने देखा होगा कि अभी कुछ चुनाव के टाइम पे लोगों ने कहा कि भारत आत्मनिर्भर भारत के बारे में बात हुई। आपने जाना होगा कि भारत कितनी तेज़ी से अपने आप को डिफेंस के सेक्टर में बढ़ाने की कोशिश कर रहा है और जितनी भी चीज़ें भारत में पहले जो है इंपोर्ट होती थी, इंडिया कोशिश कर रहा है उसको कम करने की। तो इसीलिए जो है ड्रोन्स के एरिया में भी आप देखोगे कि इंडिया की कंपनियां स्मार्टली डेवलप हो रही हैं, जिससे भारत की जो डिपेंडेंस है वो किसी और कंट्री के ऊपर ना हो। तो उसमें आपने देखा होगा जल्दी सोलार करके कंपनी है, उसने भी अपने ड्रोन्स प्रोवाइड किए। अभी जल्दी सुनने में मिला कि अदानी भी कुछ ड्रोन्स जो है डेवलप कर रही है। उसी तरीके से ये कंपनी भी हमारी ड्रोन्स के क्षेत्र में काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। तो अगर आप इनके मैनेजमेंट टीम को देखेंगे तो जो भी इसके मैनेजमेंट में टॉप लोग हैं, जैसे कि अंकित मेहता सीईओ, राहुल सिंह वीपी इंजीनियरिंग और आशीष भट्ट वीपी आरएनडी, ये सब बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी और एमटेक वगैरह हैं आईआईटी बॉम्बे से। तो आप समझ सकते हैं कि जो एलुमनाई, जो यहाँ पे लोग, जो टॉप मैनेजमेंट है, वो काफ़ी जो है अच्छे कॉलेजेस से है। इसका मतलब कि काफ़ी इन्होंने सोच के इसमें काम किया है और ये आगे बढ़ने की लगातार कोशिश कर रहे हैं। तो अब अगर हम चाहते हैं कि आज तक का परफॉर्मेंस क्या रहा है कंपनी का, तो अगर हम लोग उसमें जाएं तो क्योंकि आपको देखने को यहाँ पर मिलेगा कि अभी जल्दी ये कंपनी शुरू हुई है तो बहुत सारा डेटा तो नहीं हमारे पास, लेकिन अभी आप देखेंगे जैसे जून 29 के क्वार्टर में 99 करोड़ की सेल्स थी, फिर 40 हो गई, तो बहुत ही वॉलेटाइल है यहाँ पर, अभी 105 पे है। तो मार्जिन वगैरह भी आप देख सकिए, पहले 55% के मार्जिन थे, अब फिर निगेटिव भी हो गए, फिर पॉजिटिव हो गए। तो थोड़ा अभी क्योंकि अपने आप को डेवलप कर रहे हैं तो इसलिए आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंसी नहीं दिखने। अगर हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस को जो है देखें इन टर्म्स ऑफ ईयर, तो तब हम देख सकते हैं, अगर 2022 से देखें तो फिर जो है कंपनी धीरे धीरे बढ़ रही है और मार्च 2024 में आप देख रहे हो कि 300 करोड़, 300 करोड़ के सेल्स के आगे कंपनी पहुंच चुकी है और अभी इसका प्रॉफिट 48 करोड़ का है। तो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ, क्योंकि छोटी कंपनी है तो आपको ज़्यादा देखने को मिलना चाहिए। अब कंपनी से उम्मीद है कि ये कंसिस्टेंसी दिखाएगी, तभी जो है स्टॉक प्राइस में आपको कैगर देखने को अच्छा मिलेगा। साथ में अगर हम लोग रिटर्न ऑन इक्विटी भी देखें तो अभी अच्छा नहीं है, क्योंकि हम लोग फ्यूचर पे बेट कर रहे हैं यहाँ पर। तो आप ये सारी बातें और ये रिस्क को समझें। और यहाँ अगर ये कंपनी अच्छे से यहाँ से चलती है तो यहाँ से टेन एक्स और यहाँ तक भी पॉसिबिलिटी है कि कई सालों के अंदर हम हंड्रेड एक्स भी होते हुए इसे देख सकते हैं। और अभी के टेक्निकल्स क्या कह रहे हैं, तो अगर अभी के टेक्निकल्स में हम लोग जाएं तो जैसे मैंने बताया था कि अभी ये लग रहा है कि इसने अपना बेस बना लिया है। ये जो नीचे की ब्लू लाइन है, अगर वंस ये 850 वगैरह क्रॉस करती है कंपनी तो यहाँ से जो है अपने प्रीवियस हाई पे भी पहुंच सकती है और वहाँ तक आपको 60% का गेन भी दे सकती है। लेकिन ये मैं सोच रहा हूँ, ये मेरी ओपिनियन है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन जिस फ्रेमवर्क के हिसाब से हम काम करते हैं यहाँ पर, उस फ्रेमवर्क में जो है कंपनी एकदम ऊपर नहीं होनी चाहिए, कंपनी थोड़ा नीचे होनी चाहिए, कंपनी में जो है आगे बढ़ना है, हमें लग रहा हो कि इसका बिजनेस आगे बहुत इम्प्रूव कर सकता है, तभी हम किसी कंपनी के ऊपर बेट करते हैं। तो I hope कि आपको आज का प्रेजेंटेशन अच्छा लगा हो, आपको कुछ समझ में आया हो, और आप आगे के लिए अगर सोच रहे हैं इसमें तो आप अपनी तरफ से भी पूरे अच्छे से स्टडी करिए। Thank you everyone.